एल्कॉल बनाने की विध्यों के अंतरगत अगली मेथड है फ्राम ग्रिणाड रेजेंट ग्रिणाड रेजेंट अर्थात RMGX याने CS3MGBR इसका एक्जामपल है और ग्रिणाड रेजेंट से हम प्राइमरी एल्कॉल, सेकंडरी एल्कॉल और टर्शरी एल्कॉल बना सकते हैं जब फार्मिल डियाइड पर मैथिल मेगनिशम प्रॉमाइड की रेक्शन करते हैं तो आप यहाँ पर देख रहे हैं एक एडिशन कंपाउंड बन रहा है CS3, CH2O, MGBR और हाइड्रोलिसिस के बाद इथेनाल और MGBROH मिल रहा है तो इस प्रकार से यहाँ जो इथेनाल बन रहा है यह प्राइमरी अल्कॉल है आई हम बात करते हैं आप सेकंडरी अल्कॉल की जब ऐसी टेल डियाइड पर मैथिल मेगनिशम प्रॉमाइड की रेक्शन करते हैं तो यहाँ पर एक एडिशन कंपाउंड बनेगा जिसमें हाइड्रोलेसिस के बाद हमको आईसोग्रॉपाइल अल्कॉल आप यहाँ देख रहे होंगे CS3, CS3 और H और OH तो यहाँ पर सेकंडरी अल्कॉल बन रहा है अब बात करते हैं टर्शिरी अल्कॉल की तो जब ऐसी टोन की मैथिल मेगनिशम प्रॉमाइड के साथ रेक्शन करेंगे तो पहले एडिशन कंपाउंड बनेगा जिसके हाइड्रोलेसिस से हमको टर्शिरी अल्कॉल मिलेगा जैसे यहाँ पर आप देख रहे हैं CS3, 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 तो इस प्रिकार ग्रिबनाड रेजेंट एक ऐसा रेजेंटी जिससे हम प्राइमरी, सेकंडरी और टर्शिरी तीनों अल्कॉल बना सकते हैं थैंक्यू